Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC phase 12 का 26 जून के फ़र्स्ट शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 26 जून के फ़र्स्ट शिफ्ट के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC phase 12 एग्ज़ाम से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि पूना पैक्ट 1932 जो है ये महात्मा गांधी और किनके बीच जो है हस्ताक्षर जो इस पर किए गए थे। तो देखिए पूना पैक्ट जो है ये आपका 24 सितंबर 1932 को जो है ये आपका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी जी के बीच जो है एक समझौते को पर जो है वो हस्ताक्षर जो है वो किया गया था। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है कि पूना पैक्ट 1932 जो है ये कहाँ पर हुआ था, तो ये आपका पुणे के यरवदा सेंट्रल जेल में जो है ये आपका हुआ था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न और यहाँ से पूछा जाता है कि पूना पैक्ट के समय भारत के वासराय कौन थे। तो देखिए इस समय जो भारत के वासराय थे ना, ये आपके लॉर्ड, इन्हें लॉर्ड कहना बंद कर दीजिए, विलिंगटन जो थे इस समय भारत के जो वो वासराय थे। और पूना पैक्ट जो है ये किसको संदर्भित करता है, तो ये आपके ब्रिटिश भारत की संसद में चुनाव सीटों के आरक्षण के साथ जो है ये दलित वर्गों को प्रदान करने के लिए इस पर जो है हस्ताक्षर समझौते को जो है ये आपका पूना पैक्ट जो वो संदर्भित करता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। और देखिए मैं आपको बता दूं कि पूना पैक्ट में महात्मा गांधी जी के तरफ से महात्मा गांधी जी खुद जो है हस्ताक्षर नहीं किए थे, महात्मा गांधी जी के तरफ से जो है मदन मोहन मालवीय जो है इन पर हस्ताक्षर जो वो किए थे। तो ये पॉइंट भी एग्जाम में पूछा जाता है कि महात्मा गांधी जी के तरफ से जो है कौन जो है हस्ताक्षर किए थे, तो ये मदन मोहन मालवीय जो है वो हस्ताक्षर किए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि सत्रिया नृत्य जो है ये किस राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है। तो देखिए सत्रिया नृत्य की बात कर ले तो ये जो आपका असम राज्य का एक शास्त्रीय नृत्य है। और सत्रिया नृत्य की उत्पत्ति या विकास का जो श्रेय है ये किसे दिया जाता है, तो देखिए सत्रिया नृत्य की जो खोज है ना ये पंद्रहवीं शताब्दी में भक्ति आंदोलन के विद्वान और संत महापुरुष श्रीमंत शंकर देव के द्वारा जो है सत्रिया नृत्य की जो खोज है वो किया गया था। इसके अलावा एग्जाम में यहाँ से एक प्रश्न और पूछा जाता है कि संगीत नाटक एकेडमी के अनुसार सत्रिया नृत्य को जो है किस वर्ष शास्त्रीय नृत्य का दर्जा जो है वो दिया गया था। तो देखिए संगीत नाटक एकेडमी के अनुसार वर्ष 2000 ईस्वी में जो है सत्रिया नृत्य को जो है शास्त्रीय नृत्य का दर्जा जो है वो दिया गया था। और वर्तमान में संगीत नाटक एकेडमी के अकॉर्डिंग जो है आपके आठ शास्त्रीय नृत्य हैं, जिसमें अगर नवीनतम नृत्य की पूछा जाए कि सबसे नवीनतम शास्त्रीय नृत्य कौन सा है तो ये आपका सत्रिया नृत्य है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। और सबसे पुराना नृत्य अगर पूछा जाए तो ये आपका भरतनाट्यम है, जो कि तमिलनाडु राज्य का जो है एक शास्त्रीय नृत्य है।
इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि डॉक्टर सुनील कोठारी को जो है हाल ही में सत्रिया नृत्य को लोकप्रिय बनाने के लिए जो है असम सरकार के द्वारा माधवदेव पुरस्कार से भी जो है वो सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि संविधान की प्रस्तावना में जो है अब तक कितनी बार जो है वो संशोधित किया गया है, यानी संशोधन जो है वो किया गया है। तो देखिए संसद की संविधान की प्रस्तावना में जो है अब तक एक बार ही जो है मात्र आपके संशोधन जो है वो किया गया है। और किस वर्ष किया गया था? तो देखिए बयालीसवां जो संविधान संशोधन हुआ था ना उन्नीस सौ छिहत्तर में, इसमें जो आपका संशोधित जो है वो किया गया था। तो एक बार आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए बयालीसवें संविधान संशोधन में ही जो है आपके समाजवादी और धर्मनिरपेक्ष शब्दों को जो है संप्रभु और लोकतांत्रिक शब्दों के बीच जो है वो जोड़ा गया था और राष्ट्र की एकता शब्द को जो है राष्ट्र की एकता और अखंडता में जो इसे बदल दिया गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि बयालीसवें संविधान संशोधन के तहत ही जो है हमारे संविधान में दस मौलिक कर्तव्यों को जो है वो जोड़ा गया था और वर्तमान में जो आपकी ग्यारह वर्तमान में जो आपके मौलिक कर्तव्यों की जो संख्या है ये आपका ग्यारह है और ग्यारहवा जो मौलिक कर्तव्य है ना ये आपके छियासीवें संविधान संशोधन जो कि आपका 2002 में हुआ था, इसके माध्यम से जो हमारे संविधान में जो वो जोड़ा गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। और भारतीय संविधान की प्रस्तावना ये जो है कब अपनाया गया था? तो इसे जो आपका 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को जो है अपनाया गया था। इसलिए भारत में प्रतिवर्ष 26 नवंबर को जो है भारतीय संविधान दिवस के रूप में भी जो वो मनाया जाता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि भरहुत जो है ये किस धर्म से संबंधित है? तो देखिए भरहुत की बात कर ले तो ये आपका बौद्ध धर्म से संबंधित है, तो बौद्ध धर्म आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा ये जो आपका भरहुत स्तूप है ना, इसे जो है शुरू में अशोक के द्वारा जो इसे बनवाया गया था और बाद में जो है शुंगों द्वारा इसका पुनर्निर्माण जो है वो किया गया था। और इसकी जो खोज है ये किस वर्ष किया गया था? तो देखिए भरहुत स्तूप की जो खोज है ना ये आपके वर्ष अठारह सौ तिहत्तर में कनिंघम के द्वारा जो इसका जो खोज है वो किया गया था। और ये जो आपका भरतू भर भरहुत जो स्तूप है ये कहाँ पर स्थित है? तो ये आपका मध्य प्रदेश के सतना जिले में स्थित है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। और इसका जो निर्माण है ये किस वंश के शासनकाल में हुआ था? तो देखिए इसका जो निर्माण है ना ये शुंग वंश के शासनकाल में हुआ था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि प्राचीन भारत में कितने महाजनपद थे? तो देखिए प्राचीन भारत में जो है टोटल आपके 16 महाजनपद थे, तो 16 आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। और देखिए 16 महाजनपद की राजधानी आपको ध्यान में रखना है क्योंकि यहाँ से एग्जाम में प्रश्न पूछा जाता है। जैसे कि काशी महाजनपद की जो राजधानी थी ये आपका वाराणसी था। कुरु महाजनपद की जो राजधानी था ये आपका इंद्रप्रस्थ में था। अंग की अंग की जो राजधानी था ये आपका चंपा में था। मगध की जो राजधानी था ये आपका राजगिरी या फिर गिरिव्रज में था। वज्जी की जो राजधानी है ना ये आपका मिथिला और विदेह में था। इसके अलावा मल्ल की राजधानी पूछा जाता है तो देखिए मल्ल की जो राजधानी था ना ये कुशावती में था। चेदी की जो राजधानी है ये आपके शक्तिमती में था।
वत्स की राजधानी जो है ये आपका कौशाम्बी में था। इसके अलावा अगर कौशल की बात कर ले तो देखिए कौशल की जो राजधानी थी ना तो ये आपका अयोध्या था, लेकिन बुद्ध काल में दो भाग में ये आपके हो गए थे। उत्तरी भाग की जो राजधानी थी ये आपके साकेत थी तथा दक्षिणी भाग की जो राजधानी थी ना ये आपका श्रावस्ती थी। इसके अलावा पांचाल की राजधानी अगर पूछा जाए तो देखिए पांचाल की जो उत्तरी पांचाल की जो राजधानी थी ना ये अहिछत्र थी और दक्षिण पांचाल की जो राजधानी है ये आपका काम्पिल्य था। इसके अलावा अगर सुरसेन का पूछा जाए तो सुरसेन की जो राजधानी था ये आपका मथुरा में था। मत्स्य की जो राजधानी था ये आपका विराट नगर में था। असक की राजधानी अगर पूछा जाए तो ये आपका पोतन या फिर पाटेली में इसका जो है राजधानी थी। अवंती की बात कर ले तो देखिए उत्तरी अवंती की जो राजधानी है ना ये आपका उज्जैनी में था और दक्षिण अवंती की जो राजधानी है ये आपका महिष्मती में था। गांधार का अगर पूछा जाए तो तक्षशिला इसकी राजधानी थी। कंबोज की राजधानी अगर पूछा जाए तो हाटक या राजपुर जो है इसकी राजधानी थी। तो ये सोलह महाजनपद के जो है राजधानी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि भारत के राष्ट्रीय महिला आयोग की जो है पहली अध्यक्ष कौन थी? तो देखिए राष्ट्रीय महिला आयोग की जो स्थापना है ना ये आपके इकतीस जनवरी उन्नीस सौ बिरानवे को जो इसका गठन जो है वो किया गया था और इसकी जो पहली जो अध्यक्ष बनी थी ना ये जयंती पटनायक बनी थी। तो जयंती पटनायक आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर वर्तमान में पूछा जाए कि वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग की अध्यक्ष कौन है तो ये आपका रेखा शर्मा है। और किस अधिनियम के तहत जो है इसकी स्थापना की गई थी तो देखिए राष्ट्रीय महिला आयोग अधिनियम 1990 के तहत जो है इसकी स्थापना जो है वो किया गया था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इसके अलावा एग्जाम में अगर पूछा जाए कि एन सी डब्ल्यू में कितने आपके सदस्य होते हैं तो देखिए इनमें आपके एक अध्यक्ष, पाँच सदस्य और एक जो आपके सचिव होते हैं। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा क्योंकि इससे पहले जो आपका वित्त आयोग में पूछा गया था कि वित्त आयोग में कितने सदस्य होते हैं तो देखिए वित्त आयोग में आपके एक अध्यक्ष और चार जो होते हैं वो आपके सदस्य होते हैं, यानी टोटल आपके पाँच मेंबर होते हैं। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि राजतरंगिणी जो पुस्तक है ना इसके लेखक कौन थे? तो देखिए राजतरंगिणी जो पुस्तक है ये आपका संस्कृत भाषा में लिखा गया था और इसे जो है कल्हण के द्वारा जो है वो लिखा गया था। तो कल्हण आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा राजतरंगिणी शब्द का अर्थ एग्जाम में पूछा जाता है तो देखिए इसका जो अर्थ होता है ना ये राजाओं की नदी होता है। और राजतरंगिणी को जो है कौन सी शताब्दी में लिखा गया था तो इसे जो है बारहवीं शताब्दी में जो है कल्हण के द्वारा जो है वो लिखा गया था। और इससे प्रीवियस शिफ्टों में जो आपसे कथा सरित के बारे में जो है वो पूछा गया था कि कथा सरित जो पुस्तक सागर पुस्तक है ना ये कौन सी भाषा में लिखा गया था? तो देखिए कथा सरित सागर पुस्तक को जो है ये आपके सूरदास के द्वारा जो है इसे संस्कृत भाषा में जो है वो लिखा गया था। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि निम्नलिखित में से कौन सी पुस्तक जो है ये आपके पेशेवर बॉक्सर माइक आ, माइक टाइसन की जो है ऑटोबायोग्राफी है। तो देखिए माइक टाइसन की ऑटोबायोग्राफी की बात कर ले तो देखिए Undisputed truth my auto autobiography, ये जो आपके माइक टाइसन की जो है ऑटोबायोग्राफी है, तो अनडिस्प्यूटेड ट्रूथ आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर था कि संसद की सदस्यता के लिए योग्यता का मुद्दा भारत के संविधान में निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में जो है ये आपका वर्णित किया गया है। तो देखिए अनुच्छेद चौरासी में संसद के सदन बनने की योग्यता का वर्णन जो है वो किया गया है, जिसमें राष्ट्रपति, लोकसभा और राज्यसभा जो है वो शामिल होते हैं। तो अनुच्छेद चौरासी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि संसद के किसी भी सदन का सदस्य बनने की जो योग्यता होता है ना, वो आप सबसे पहले तो आपको भारत का नागरिक होना चाहिए। इसके अलावा उसे पुष्टि की शपथ बनानी और सदस्यता जो है वो लेनी चाहिए। और लोकसभा के मामले में लोकसभा बन लोकसभा का सदस्य बनने के लिए जो आपका न्यूनतम उम्र है ना, ये 25 वर्ष होना चाहिए। इसके अलावा राज्यसभा का सदस्य बनने के लिए आपका जो न्यूनतम उम्र है ना, ये 30 वर्ष होना चाहिए। वहीं राष्ट्रपति बनने के लिए जो है आपका न्यूनतम उम्र जो है ये 35 वर्ष होना चाहिए। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि राज्यसभा को जो है ये आपका अपर हाउस के नाम से भी जो है वो जाना जाता है, यानी उच्च सदन के नाम से जो है किसे जाना जाता है, तो ये राज्यसभा को जाना जाता है। और लोकसभा को जो है ये आपका लोअर हाउस यानी निचला सदन के नाम से जो है ये लोकसभा को जो है वो जाना जाता है। तो ये फैक्ट भी आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि मायोको त्यौहार जो है ये किस राज्य में मनाया जाता है। तो देखिए मायोको त्यौहार की बात कर ले तो ये आपका अरुणाचल प्रदेश राज्य में मनाया जाता है। तो अरुणाचल प्रदेश आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा अगर मायोको फेस्टिवल की बात कर ले तो ये आपका जीरो घाटी में एक वार्षिक उत्सव है, जिसे खास तौर पर जो है तीन स्थानीय जनजाति के द्वारा जो है वो मनाया जाता है। और वो तीन स्थानीय जनजाति कौन कौन से हैं, तो पहला आपका डीबो हिजा, सेकंड आपका हरी बुल्ला और थर्ड आपका अप, अपाटानी जो है जनजाति के द्वारा जो है इस फेस्टिवल को जो है वो मनाया जाता है। और ये जो आपका मायोको फेस्टिवल है ना, ये कितने दिन तक जो है वो मनाया जाता है, तो देखिए इस फेस्टिवल को जो है ये आपका दस दिनों तक जो है वो मनाया जाता है। और ये कब से कब तक चलता है, तो ये आपका हर साल बीस से तीस मार्च तक जो है वो चलता है। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो रहा था कि 2024 के ओलंपिक खेलों की जो मेज़बानी है ना, ये कौन सा देश करेगा। तो देखिए 2024 का जो ग्रीष्मकालीन ओलंपिक होगा ना, ये आपके फ्रांस में जो है आयोजित किया जाएगा। तो पेरिस फ्रांस आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा मैं आपको बता दूं कि 2024 में नए खेलों को भी जो है वो जोड़ा गया, जिसमें आपके स्केट बोर्डिंग, स्पोर्ट क्लाइंबिंग, सर्फिंग और ब्रेकिंग, इन सभी खेलों को भी जो है वो जोड़ा गया है। तो एग्जाम में अगर पूछा जाए कि 2024 के पेरिस ओलंपिक में कौन-कौन से अन्य नए खेलों को जो है वो जोड़ा गया है, तो इन सभी खेलों को जो है वो जोड़ा गया है। इसके अलावा 2028 के ग्रीष्मकालीन ओलंपिक की बात कर ले तो ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा, तो ये आपका संयुक्त राज्य अमेरिका के लॉस एंजलिस कैलिफोर्निया में जो है ये आपका आयोजित किया जाएगा। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। इससे पहले जो आपका 2020 में जो आपका टोक्यो ओलंपिक हुआ था, ये कहाँ पर आयोजित किया गया था, तो ये आपका टोक्यो जापान में आयोजित किया गया था, जिसमें भारत के द्वारा जो है टोटल आपके सात पदक जीते गए थे, जिसमें एक गोल्ड, दो सिल्वर और चार जो था वो आपका ब्रॉन्ज मेडल शामिल था। तो ये पॉइंट भी आप ध्यान में रखिएगा। एक क्वेश्चन जो आपका एमिनो एसिड से आया था, एमिनो एसिड से एग्जैक्टली क्या प्रश्न आया था ये बच्चों द्वारा मुझे नहीं मिल पाया। तो जो भी बच्चे एग्जाम देकर आए थे कमेंट करके बताइएगा कि एमिनो एसिड से जो है क्या प्रश्न पूछा गया था। तो इतने प्रश्न जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले हैं जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.